हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सभी का हमारे चैनल medico mnemonics में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है fertilization. आज हम पढ़ेंगे fertilization के बारे में। तो fertilization क्या होता है? अगर हम fertilization का डिफिनेशन, एक सिंपल से सिंपल डिफिनेशन देखें तो इसको ये है कि the process of fusion of male and female gamete, यानी कि sperm एंड ovum, दोनों का जो प्रोसेस है फ्यूजन का, male gametes and female gametes का, इसको हम fertilization कहते हैं। लेकिन अगर एक अच्छे से डेफिनेशन के साथ हम पढ़ेंगे तो fertilization is a coordinated sequence of molecular and cellular process which begins with the contact of oocytes and sperm and ends with the intermingling of maternal and paternal chromosome of metaphase of first mitotic division of the zygote. तो ये मेन डेफिनेशन है। और, और अगर हम एक सिंपल डेफिनेशन की बात करते हैं तो ये है कि process of fusion of male and female gametes. ये ovum जो है वो ovulation के बाद का ovum है, जो कि ovulation के बाद क्या हो रहा है ना कि ये ovum है और ये जो ग्राफियन फॉलिकल्स वगैरह थे, जो कि हमारा सेकेंडरी फॉलिकल्स, सेकेंडरी फॉलिकल्स के बाद जो ग्राफियन फॉलिकल्स बना है, ये ग्राफियन फॉलिकल्स है और ग्राफियन फॉलिकल्स से ovum जो है वो बाहर आता है। और जब बाहर आता है तो ovum जो है वो इमोटाइल होता है, वो मोटाइल नहीं होता है। तो ये फिम्ब्री है और फिम्ब्री जो है ना वो स्वीपिंग, उसके अंदर स्वीपिंग टेंडेंसी होती है और वो ovum को चेक करता है कि ovum आएगा और वो उसको वो अपने ovum आएगा और ovum के लिए ना वो स्वीपिंग उसकी टेंडेंसी है और वो इस तरह से स्वीप करता रहता है और ढूंढता रहता है कि अब ovum आएगा। जब ovum आता है तो फिर ये फैलोपियन ट्यूब इसको अपने अंदर कर लेता है। तो fertilization का जो मेन एरिया है वो एम्पुला है। फैलोपियन ट्यूब के जो फैलोपियन ट्यूब के थ्री पार्ट्स होते हैं। ये फर्स्ट पार्ट जो है वो इन्फंडिबुलम होता है जिसमें कि फिम्ब्री होता है। फिम्ब्री वाला पार्ट इन्फंडिबुलम कहलाता है। उसके बाद एम्पुला और फिर इस्थमस। इस्थमस जो है वो सबसे नैरोएस्ट पार्ट होता है और एम्पुला जो है वो सबसे वाइडेस्ट पार्ट होता है और यहाँ पे जो है वो fertilization होता है। क्या जाइगोट जो है वो एम्ब्रायो है? तो जी हाँ, जाइगोट जो है वो यूनिसेलुलर एम्ब्रायो है। फिर जाइगोट एक यूनिसेलुलर एम्ब्रायो है और most common site of fertilization जो है वो एम्पुला होता है। और sperm जो है वो प्रेजेंट कहाँ होता है? वो सीमेन में प्रेजेंट होता है। और ovum इमोटाइल है और sperm जो है वो मोटाइल होता है। sperm के पास जो है ना वो sperm के पास टेल होता है जो कि मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो फिर क्या है कि ovum जो है टाइम ऑफ ovulation के जस्ट बिफोर एलएच सर्ज हुआ और ovulation हुआ और सडन इंक्रीज ऑफ एलएच की वजह से ovulation होता है। और ये एक फॉलिकुलर सेल जो अरेंज्ड हुआ है जो कि ovum है, ये रहा ovum और ये फिर होता है इसका जोना पैलुसुडा जो कि इसका मेम्ब्रेन है, इसकी कवरिंग होती है। और जब ये ovulation के बाद एक ये अरेंज्ड वे में आता है जिसके ऊपर की एक और लेयर्स आ जाती है जिसको कि हम कहते हैं कोरोना रेडिएटा। कोरोना रेडिएटा का भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है।
और टाइम ऑफ ovulation जो है वो फिम्ब्री बहुत एक्टिव, इन्फंडिबुलम जो है वो एक्टिव हो जाता है और फिम्ब्री स्वीप करके ovum को, ovum के लिए कि ovum जहाँ पे बल्जिंग पॉइंट उसको दिखता है ना तो वहां पे वो रिलैक्स होता है, फिर ovum को रिलैक्स करने के लिए वेट करता है और उसके बाद ovum फिर इसके अंदर इन्फंडिबुलम के थ्रू अंदर जाता है। और फिर जो है फैलोपियन ट्यूब में सीलिया होते हैं, छोटे छोटे सीलिया की वजह से ovum मूव करता है और फिर ये एम्पुला की तरफ आता है। और फिम्ब्री में ना एक करंट होता है और एक फ्लूइड करंट रिलीज होता है जिसकी वजह से ये ज्यादा फिम्ब्री जो है ना वो ज्यादा एक्टिव हो जाता है। और फिर सेकेंडरी ovum, ये, ये तो सेकेंडरी ovum है। फिर क्या है, डेफिनेटिव ovum कब बनेगा? जब डेफिनेटिव ovum तब बनता है जबकि एक magical touch of sperm and ovum जब हुआ तो फिर जस्ट ही वो जल्दी से अपना माइटो, सेकेंड माइटोटिक डिवीजन कंप्लीट करता है और फिर वो बन जाता है डेफिनेटिव ovum, जबकि अभी ये यूनिसेलुलर ovum होता है। जब तक के fertilization नहीं होता है तब तक के सेकेंड मियोटिक डिवीजन कंप्लीट नहीं होता है। जिस भी ovum का fertilization नहीं होगा वो सारे के सारे यूनिसेलुलर जाइगोट होंगे। जिस भी ovum का fertilization नहीं होता है उनकी सेकेंड मियोटिक डिवीजन कभी भी कंप्लीट नहीं होती है। फिम्ब्री के थ्रू ovum पिक्ड आउट होता है और फिर इसका एक पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है जो कि मूव होता है और ovum उसको थ्रू the fallopian tube, पूरे फैलोपियन ट्यूब में एक पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है। सीमेन जो है वजाइना में डिपॉजिट हो जाता है। सीमेन जब वजाइना में डिपॉजिट हो जाएगा तो सीमेन के अंदर ही होते हैं बहुत सारे sperms. यहाँ पे सीमेन का डिपोजिशन होता है जो कि वजाइना पार्ट में सीमेन का डिपोजिशन होता है। तो sperm जो है, sperm काउंट क्या है, नॉर्मल sperm काउंट जो होता है वो 200 टू 500 मिलियन होता है। 200 टू 500 मिलियन sperm में ओनली वन sperm जो है वो फर्टिलाइज होता है। अगर सपोज करते हैं कि वन एम एल सीमेन है तो वन एम एल सीमेन होगा तो इसमें कितना ज्यादा, अ, sperm कितने होते हैं, तो कितना परसेंटेज होता है sperm का, तो इसमें 10% जो है वो sperm का होता है कंटेंट, sperm कंटेंट जो है वो 10% होता है ओनली, और 90% जो होता है वो अदर्स फ्लूइड होते हैं, जो कि फ्लूइड भी इनको जो है ना काम करते हैं इस इनके मूवमेंट में और इनके साथ fertilization में काम आते हैं। तो ovum का लाइफ स्पेन जो होता है वो 24 से 48 आवर्स का ही होता है। सीमेन कंटेंट में एक एंजाइम प्रोड्यूस होता है जो कि कोगुलेटिव एक्टिविटी रखता है, और वो कोगुलेटिव एक्टिविटी इसलिए होता है कि जब सीमेन यहाँ पे आया है तो ये फिर बैक आउट ना हो जाए, इसलिए यहाँ पे कोगुलेट होगा और फिर क्योंकि उसको इतना टाइम मिल जाए कि sperm जो है वो सर्विक्स के थ्रू यूट्रस के थ्रू होते हुए फिर एम्पुला में आए fertilization के लिए। sperm जो है ज्यादा मोटाइल कहाँ पे होता है, वजाइना में होता है या यूट्रस में? तो इसका आंसर है कि यूट्रस में होता है, क्योंकि ये जो वजाइना है ना ये एसिडिक नेचर का होता है और यूट्रस जो है वो अल्कलाइन नेचर का होता है, तो यहाँ पर इसकी एक्टिविटी ज्यादा होती है। और ये जो कोगुलेटिव एंजाइम है इसका क्या नाम है, इसको वेसिकुलर एंजाइम कहा जाता है। ये वेसिकुलर एंजाइम जो है इसको कोगुलेट करता है और इसको रोक करके रखता है ताकि at the time of ovulation cervix जो है वो म्यूकस रिलीज करता है जाकि ताकि यहाँ पे थिन बन जाए, यहाँ का एरिया थिन और स्ट्रिंजी बन जाता है। यहाँ पे कुछ फोल्ड्स होते हैं जिससे कि sperm जो है ना, इसके sperm इसके द्वारा अट्रैक्ट हो जाता है और बहुत सारे sperm यहीं पे रह जाते हैं। बहुत सारे sperm यहाँ पे कुछ फोल्ड्स होते हैं जिसकी वजह से ये यहीं पे स्टक हो जाएँगे और आगे नहीं जा पाते हैं और कुछ sperm जो है वो यूट्रस में जाते हैं, फैलोपियन ट्यूब के, फैलोपियन ट्यूब तक जाते हैं। टेल ऑफ द sperm जो है वो मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। sperm को मूव करने के लिए एनर्जी भी चाहिए होती है, तो ये एनर्जी उसको कहाँ से मिलती है? तो यहाँ पे जो सीमेन है, सीमेन में ही एक कंटेंट होता है जो कि फ्रुक्टोज होता है और ये फ्रुक्टोज जो है ना वो एनर्जी के लिए रिस्पॉन्सिबल है sperm के मूवमेंट के लिए। तो sperm के मूवमेंट के लिए, अच्छा sperm तो है, तो इसमें माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ पे होते हैं? तो इसका जो माइटोकॉन्ड्रिया है ना टेल में होता है ना हेड में होता है, मिडिल में होता है इसमें माइटोकॉन्ड्रिया, जो कि फिर एनर्जी भी प्रोड्यूस करता है। लेकिन यहाँ पे जो एनर्जी प्रोड्यूस हो रहा है, जो यहाँ पे जो एनर्जी की जरूरत हो रही है वो sperm को, वो जो है यहाँ पे फ्रुक्टोज के जरिए ये एनर्जी ले रहा है और ये मूव कर रहा है। सीमेन जो है वो रिच इन फ्रुक्टोज होता है। बिफोर द fertilization जो चेंजेस आते हैं, जो चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो क्या होती हैं? तो बिफोर द fertilization दो चीजें होती है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि ovum और sperm में ये चेंजेस आते हैं। तो एक दो रिएक्शन का जो जो चेंजेस आता है किस रिएक्शन, तो दो रिएक्शन है वो, एक कैपेसिटेशन रिएक्शन, कैपेसिटेशन रिएक्शन होता है और दूसरा होता है एक्रोसोमल रिएक्शन। एक्रोसोमल रिएक्शन, एक कैपेसिटेशन रिएक्शन और एक होता है कि एक्रोसोमल रिएक्शन। तो फिर कैपेसिटेशन रिएक्शन जो होता है वो sperm में होता है। तो कैपेसिटेशन रिएक्शन में होता क्या है ना कि ये जो इस, ये एक sperm है और इसके ऊपर जो है वो एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और ये जो है इसी को हम लोग कहते हैं एक्रोसोमल मेम्ब्रेन, एक्रोसोमल मेम्ब्रेन कहते हैं। और यहाँ पे इसके हेड पे जो है ना कुछ डिपोजिशन होता है जो कि ग्लाइकोप्रोटीन का डिपोजिशन होता है। लॉट्स ऑफ ग्लाइकोप्रोटीन्स इसके हेड पे होते हैं। तो कैपेसिटेशन रिएक्शन जो है वो हेड ऑफ हेड की कंडीशनिंग होती है। sperm के हेड की जो कंडीशनिंग होती है ये एक स्पेशल टाइप की कंडीशनिंग होती है जिसको कि कैपेसिटेशन रिएक्शन कहते हैं और ये होता है सीलिया के थ्रू। तो ये जो सीलियाज होते हैं ना फैलोपियन ट्यूब में जो ये सीलियाज होते हैं एक्रोसोमल मेम्ब्रेन के ऊपर फर्स्ट होता है capacitation reaction and the head washed away is called capacitation. और ये जो टाइम टेकन होता है, ये सेवन आवर्स का टाइम लग जाता है। यहाँ से यहाँ पर वजाइना से जो है स्टमच तक ट्रेवलिंग करने में sperm को ओनली फाइव मिनट लगता है, लेकिन जब ये रिएक्शन होगा और fertilization तक का जो टाइम होगा तो इसको सेवन आवर्स लग जाते हैं। कैपेसिटेशन रिएक्शन के बाद जो है वो एक्रोजोमल रिएक्शन होगा। एक्रोजोमल रिएक्शन होता क्या है? इसमें क्या होता है कि जब sperm जो है वो जोना पैलुसुडा को टच करता है ना, तो एक रिएक्शन इंड्यूस्ड होता है ऑन the sperm. तो इसमें क्या होगा कि लाइक ये ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड ये sperm है और ये इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, तो इन दोनों के, इन दोनों में ना फ्यूजन होगा, मल्टीपल पॉइंट्स पे फ्यूजन होगा। मान लीजिए ये दोनों मीट कर गए, फिर यहाँ पे ये दोनों मीट कर गए, तो मल्टीपल पॉइंट पे फ्यूजन होगा और फिर, फिर ये जो फ्यूजन हुआ तो फिर ये sperm ऐसा दिखेगा, यहाँ से ये फ्यूजन फ्यूजन हो गया, तो यहाँ से स्पेस बन जाएगा और स्पेस बनने के बाद कुछ एंजाइम्स रिलीज होंगे। तो ये जो एंजाइम्स रिलीज होंगे, ये बहुत सारे टाइप के एंजाइम रिलीज होते हैं। तो कौन-कौन से एंजाइम होते हैं? एक्रोजेमल एंजाइम होते हैं, ट्रिप्सिन लाइक एंजाइम्स होते हैं, हाइलुरोनिडेज एंजाइम होते हैं। बहुत सारे एंजाइम्स यहाँ से रिलीज होते हैं जो कि जोना पैलुसुडा को डाइजेस्ट करने के लिए होते हैं। अगर जब तक कि ये एंजाइम्स नहीं आएंगे तब तक कि जोना पैलुसुडा को डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा। जोना पैलुसुडा एक हार्ड मेम्ब्रेन हो जाता है ovum का, जो कि उसको प्रोटेक्शन देने के लिए होता है। और जोना पैलुसुडा का ये काम है, इसको सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन sperm ही टच कर सकता है, बाकी और किसी sperm से ये फर्टिलाइज नहीं होता है। तो इसके लिए ये एंजाइम्स और ये इसका रिएक्शन जो है कैपेसिटेशन रिएक्शन और एक्रोजोमल रिएक्शन होना कंपलसरी है। अगर ये रिएक्शन जिस sperm में नहीं होगा तो वो sperm जो है वो फर्टिलाइज नहीं होगा। कैपेसिटेशन रिएक्शन sperm का हो जाता है सीलिया के थ्रू, और फिर जब sperm जो है वो जोना पैलुसुडा को टच करता है, जोना पैलुसुडा को टच करेगा तो फिर यहाँ पे जीपी थ्री प्रोटीन कहा जाता है। जीपी थ्री मतलब zona pellucida protein three, GP three protein release होता है, जिसकी वजह से जो है वो एक्रोजोमल रिएक्शन होगा। एक्रोजोमल रिएक्शन ये होता है कि ये मल्टीपल पॉइंट पे फ्यूज्ड होंगे और यहाँ से एंजाइम्स रिलीज होगा, और जो एंजाइम्स रिलीज होगा तो ये एक्रोजोमल रिएक्शन को कंप्लीट करेगा और sperm जो है वो कंप्लीट हो जाएगा एक्रोजोमल रिएक्शन के लिए। फिर क्या होता है कि जब एक्रोजोमल रिएक्शन ये कंप्लीट हो गया, ये sperm जो है फिर ये ovum में आ गया। अभी तक ये ट्वेंटी थ्री एन हैप्लॉइड नंबर में होता है इसका डीएनए। तो एक्चुअल में क्या होता है ना कि ये ovum के जो मेम्ब्रेन्स हैं, तो ये sperm के एंड ovum के मेम्ब्रेन, तो sperm जो है विदाउट मेम्ब्रेन ओनली इसका डीएनए, इसका जो जैसे ये जोना पैलुसुडा को जो टच किया तो फिर इसके जो, आ, sperm का जो टेल है वो सबसे पहले डिजेनरेट हो जाएगा और उसके बाद ये विदाउट मेम्ब्रेन विदाउट मेम्ब्रेन एंटर करेगा। एक सिंगल डीएनए कॉपी जो है sperm की वो आ जाएगी और यहाँ पे ऑलरेडी ovum की डीएनए होती है। और यहाँ पे एक और रिएक्शन क्या होता है, मतलब एंटर करने के पहले जब ये DNA before the enter of DNA particle जब तक एंटर किया है उसके पहले क्या होता है ना कि एक और रिएक्शन होता है। जैसे ही ये sperm का एक्रोसोमल रिएक्शन कंप्लीट हो जाता है उसके बाद क्या होता है कि जोना पैलुसुडा से जो है, जब जोना पैलुसुडा को ये टच करेगा तो टच करने के बाद एक एंजाइम रिलीज होगा जिसको कि लाइसोसोमल एंजाइम कहते हैं। और यहाँ पे ना बहुत सारे ग्रेन्यूल्स होते हैं, तो ये ग्रेन्यूल्स जैसे ही sperm टच किया ये ग्रेन्यूल्स जो है ना ये मेम्ब्रेन के एकदम पास में आ जाते हैं और ये फिर ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स हैं। तो जैसे ही sperm इसमें टच हुआ तो इसके सरफेस पे, ये ovum के सरफेस पे ग्रेन्यूल्स आने लग जाएंगे और ovum जो है वो लाइसोजाइम एंजाइम रिलीज करेगा। और इसकी वजह से क्या होगा ना कि जोना पैलुसुडा में ऐसा चेंज आएगा कि ये अदर sperm को पेनिट्रेट नहीं करने देगा और वो इम्परमिएबल हो जाएंगे। ओनली वन sperm ही फर्टिलाइज होगा और जो है जोना पैलुसुडा का ये रिएक्शन आएगा जिसकी वजह से कोई दूसरा sperm फिर फर्टिलाइज नहीं हो पाएगा और ये दूसरे sperm के लिए इम्परमिएबल हो जाएगा। sperm का जो है वो सिंगल डीएनए कॉपी होता है, लेकिन ovum में जो है ना वो डबल डीएनए कॉपी होती है। क्रोमोसोम की जो है ना वो डबल डीएनए कॉपी होगी। sperm में तो ओनली सिंगल डीएनए कॉपी होगी, लेकिन sperm में होगा हैप्लॉइड नंबर, लेकिन डीएनए की क्रोमोसोम तो वही है, लेकिन ये डीएनए की कॉपी जो है ना ये डबल होगी। जब fertilization के टाइम पे ये एक पोलर बॉडी बन जाएगा और और दूसरा जो है वो फर्टिलाइज होगा जो कि डेफिनेटिव ovum बनेगा। तो ये जो पोलर बॉडी एक बनी ना ये वेस्ट हो जाएगी, जिसको माइक्रोफेज वगैरह इसको इनगल्फ कर लेंगे और इसका अब कोई काम नहीं है। दो फेज हुआ इसमें, एक फेज ये हुआ कि मेम्ब्रेन को टच किया, कोरोना रेडिएटा को पेनिट्रेट किया, और दूसरा फेज ये हुआ कि जोना पैलुसुडा के टच होते ही जीपी थ्री प्रोटीन जो रिलीज हुआ जिसकी वजह से एक्रोसोमल रिएक्शन कंप्लीट हो गया। फिर सब मेम्ब्रेन ऑफ ovum जो है वो एक दूसरे से लॉक हो जाएंगे, इस तरह से लॉक हो जाएंगे ताकि ये सेपरेट नहीं हो पाए। ये दोनों जो फिर लॉक हो रहे हैं ये एक मॉलिक्यूल्स की वजह से हो रहे हैं जिसको कि डिसइंटीग्रिन और इंटीग्रिन कहा जाता है। ये ovum है, ovum के जरिए यहाँ पे इंटीग्रिन एक मॉलिक्यूल्स है जिस, जिससे कि ये जो है ना वो लॉक हो जा रहे हैं एक दूसरे से, इंटीग्रिन एंड डिसइंटीग्रिन जिसका नाम है। When the sperm touched here and in how the egg respond, egg का क्या क्या रिस्पॉन्स होता है, तो एग का ये एक रिस्पॉन्स आता है कि कॉर्टिकल एंड जोना रिएक्शन जो हुआ जिसकी वजह से कोई भी दूसरे sperm को इम्परमिएबल हो गया कि वो अब एंटर नहीं कर सकता है। फिर कॉम्प्लीशन होता है सेकेंड मियोटिक डिवीजन का, फिर ovum जो है वो मेटाबॉलिक एक्टिवेशन स्टार्ट कर जाता है।
अब क्या होता है ना कि ये sperm तो एंटर कर गया हैप्लॉइड नंबर से और फिर ये सारा ये पोलर बॉडी बना जो कि वेस्ट मटेरियल हो गया। फिर before the meet each other chromosomes के मिलने के पहले ये डबलेट जेनेटिक मटेरियल बनेगा और chromosome with double copy DNA, double copy DNA होगा, लेकिन कि क्रोमोसोम एक ही है, क्रोमोसोम में नंबर में चेंज नहीं हो रहा, ये हैप्लॉइड ही क्रोमोसोम है। और ये जो प्रोसेस है ना, इसी को बोला जाता है ग्रोथ ऑफ न्यूक्लियस। अब ये क्रोमोसोम्स जब आपस में मीट कर जाएँगे sperm के और ovum के, तो फिर क्या होता है ना कि ये जो मेम्ब्रेन है ये डिसॉल्व हो जाएँगे, ये सारे मेम्ब्रेन डिसॉल्व हो जाएँगे। Now this is the intermingling of maternal and paternal chromosome, जो कि fertilization का मेन पार्ट है इंटरमिंगलिंग, जो कि हमने सबसे शुरू में डेफिनेशन पढ़ा था। अब क्या होगा ना कि ये जो क्रोमोसोम्स हैं, ये क्रोमोसोम्स अब अपने इसमें मेटाफेज में ये चेंजेस आएँगे और ये क्रोमोसोम्स जो है वो साइड, एक क्रोमोसोम्स यहाँ आ जाएगा, एक क्रोमोसोम्स यहाँ आ जाएगा। अब इसका मेटाफेज स्टार्ट होगा। मेटाफेज स्टार्ट होने के बाद सेल डिवीजन स्टार्ट होगा। सेल डिवीजन जो स्टार्ट होगा वन सेल से टू सेल, टू सेल, फिर बनेगा मिलियन ऑफ सेल्स बन जाएँगे। और फिर जो मॉडुला फेज, ब्लास्टोसिस्ट फेज, ये सारे आएँगे। इसके बाद इम्प्लांटेशन होगा और फिर एम्ब्रायो का ग्रोथ होगा। Thanks for watching my video.